सो हेलो गाइस तो कैसे आप सभी लोग और स्वागत है आपका मेरे एक और नए एपिसोड में। और आज हम फिर से एक बार खेलने जा रहे हैं एक नवी गेम जिसका नाम है Aquarist. और हाँ भाई, इस गेम के बारे में थोड़ा बहुत बता देता हूँ। इस गेम में हमें अपना एक कस्टमर्स के लिए एक्वेरियम रेडी करने हैं और हाँ उन्हें सेल करने हैं। बट हमें पहले ही भाई सीधा ही शॉप नहीं मिल जाएगी, थोड़ा बहुत हमें लेवल को पार करना पड़ेगा, तब जाके हमें एक नवी शॉप मिलेगी। तो चलो ठीक है, अपनी गेम को हम जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ स्टोरी ठीक है, स्टोरी। और यहाँ पे ये मेरे डैड हैं जो कि यहाँ आ चुके हैं एक एक्वेरियम लेके। तो ठीक है, इस एक्वेरियम को हमें रेडी करना भाई, अच्छी तरह मछली उछली डालनी है इसमें। तो ठीक है, अभी इन्होंने इसको रख दिया है, ये तो जा चुके हैं अपने यहाँ से। हाँ ठीक है, गेट गेट डैडी जी गेट, हाँ ठीक है, डैडी जी गेट लगा के जा चुके हैं। और हमें क्या करना है, इसको बनाना है। अब इसमें यार FISH फिश रखनी है, बट उससे पहले इसके अंदर भाई मिट्टी भी होनी ज़रूरी है, सॉइल कहते हैं शायद से इसको। तो चलो ठीक है, हमारा काम स्टार्ट हो चुका है यहाँ पे। और हमारा ये फर्स्ट एक्वेरियम है जिसे कि हमें रेडी करना है। तो ठीक है भाई, इसका हमें देखना है टेम्परेचर 18 सेल्सियस रखना है, इसका ज़्यादा से ज़्यादा कम नहीं, इतने इससे कम नहीं रखना। बाकी ठीक है, अभी के लिए मैं ये शावर ले लेता हूँ एक, इन्होंने शावर लेने को बोला है और हमें लेना है सॉइल। ठीक है, हमें एक सॉइल भी लेना है तो सॉइल भी लेंगे। बाकी के ऑप्शन अभी ओपन नहीं होंगे क्योंकि एक तरह से ये ट्यूटोरियल दे रहे हैं हमें, तो इसलिए वही ओपन नहीं होंगे। और बाकी लोग, हाँ मैं बता दूं भाई, इतने दिन से मैंने वीडियो कंटिन्यू क्यों नहीं डाली, क्योंकि यार देखो आवाज़ बैठी हुई थी और थोड़ा बहुत फीवर भी था, इस करके मैं डाल नहीं पाया। बट ठीक है, अब एपिसोड आएंगे, ऐसी बात नहीं है, ठीक हो चुका हूँ मैं। तो चलो ठीक है, अभी मैं इस चावल को उठाता हूँ और जल्दी से ना इसमें मिट्टी डालना शुरू करता हूँ। अभी तो इसमें बहुत सारा काम बाकी है, तो ठीक है अभी के लिए इसे डालना, ठीक है ठीक है, इस ये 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 लाइट लाइट नहीं डालनी भाई, लाइट नहीं डालनी अभी, ये रहा, हाँ ठीक है, इसको डालना। मैं लाइट लेके बैठा था हुआ। तो ठीक है, अभी ये गिर गिर क्यों नहीं रहा, अबे गिर भाई, ये निकल क्यों नहीं रहा इसमें। ठीक है ठीक है ठीक है, मैंने गलत साइड निकालना शुरू करा था इसे। बाकी ठीक है, आगे की तरफ को गिरना भाई, कहीं पता लगे नीचे ही गिर जाए ये। तो अभी थोड़ा सा रह चुका है, दो तीन बारी शावल डालूंगा ना, हाँ हाँ हो जाएगा। पांच बारी शायद से इसमें सॉइल डालना पड़ता है, जो कि हम डाल लेते हैं जल्दी जल्दी। दो मिनट रुको, ये भी हो चुका है, फाइनली डन हो चुका है हमारा काम, ठीक है ख़त्म। और यहाँ पे देखो नीचे थोड़ी सी मिट्टी आ चुकी है, जो कि अब सही खासी लग रही है। तो चलो मैं ना इसको रखता हूँ, इसको भी फेंकना है यहाँ पे। और अब मेरे को क्या मंगाना है, pick up the rocks, rocks buy करने हैं मेरे को। तो ठीक है, यहाँ से मैं पिकअप जल्दी से निकालता हूँ। तो ये रहा, ये रहे रॉक्स, मैं बाय कर सकता हूँ यहाँ पे, कोई भी रॉक बाय कर सकता हूँ क्योंकि सारे ही भाई रॉक ही हैं। तो ठीक है, यहाँ पे मैं अभी कोई भी कर लेता हूँ, तीन चार मंगा लेता हूँ। तो ठीक है, अभी ना मैंने तीन चार ऑर्डर कर लिए हैं इन्हें। और बाकी ना दो मिनट रुको, अभी ना मेरे को उठा के लेके आने पड़ेंगे। तो ये रहे वो रॉक्स, तो इन्हें बारी बारी लेके जाता हूँ, तो ऐसे ही रखना पड़ेगा हमें। ठीक है, अभी ये दो तीन और बचे हुए हैं, तीनों को ऐसे रखना है और देखना है, थोड़ा सा डिज़ाइन भी करना पड़ेगा, मतलब इसमें प्लांट भी लगाना पड़ेगा, बैकग्राउंड भी लगाना पड़ेगा।
जिससे कि भाई ये देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगे। तो चलो ठीक है, अभी तो मैंने इतना रख दिया है, ये भी रख देते हैं। ठीक है, अभी हो चुका है यहाँ पे। अभी बाय फ़िल्टर, फ़िल्टर एक बाय करना है मुझे। तो ठीक है, यहाँ पे फ़िल्टर हम देख लेते हैं कहाँ पे मिलेगा हमें फ़िल्टर। तो ये रहा फ़िल्टर, ठीक है ठीक है। तो यहाँ से मैं फ़िल्टर बाय कर सकता हूँ। दो तरह के फ़िल्टर हैं, बट मैंने अभी एक ही बाय करा है। तो चलो अभी एक बाय करा है, उसको चल के ना यहाँ पे मैं लगा देता हूँ। चलो यहाँ पे लगाना है मेरे को इस फ़िल्टर को। ठीक है, ये फ़िल्टर मैंने लगा दिया है और इस फ़िल्टर को लगाने भाई उस साइड ठीक लगेगा। ठीक है ठीक है, इसे ऑन करना है अभी, तो मैं इसे जल्दी से ऑन करता हूँ। तो ठीक है गाइस, यहाँ पे मेरे को थोड़ा बहुत पता लगा कि इसे ऑन कैसे करना है। तो ठीक है, इसे कर देते हैं। वाटर टाइप फिल्टर है जो कि शायद से पानी को साफ सुफ रखेगा और उनको भाई ऑक्सीजन भी मिलता रहेगा। तो ठीक है, अभी मैंने ये भी लगा दिया है। अभी के लिए मेरे को एक भाई यहाँ से हीटर मंगाना है। तो ठीक है, यहाँ पे अभी मैं छोटा सा हीटर बाय कर सकते हूँ। मेरे पास देखो फोर फोर्टी नाइन डॉलर है, जिसमें कि मेरे को ये बाय करना है और हाँ पूरे एक्वेरियम को तैयार करना है। तो ठीक है, अभी यहाँ से मैं इस फ़िल्टर को मतलब यार इस हीटर को उठाता हूँ, इसको लगाते हैं। इसको भी ऑन करना पड़ेगा और इसको रखना पड़ेगा हमें कि इस हीटर ये मतलब यार कितने पे चल चुके हैं। तो ये दे रखा है और इसका टेम्परेचर दे रखा है जो कि मुझे देख के रखना पड़ेगा। तो इसका टेम्परेचर अभी कितना रखूँ यार, मेरे को खुद समझ नहीं आ रहा। ठीक है, मैंने ना यहाँ पे हीटर जो था वो हटा दिया है। अभी मैं लेना चाहता हूँ थर्मोमीटर। तो यहाँ पे मैं एक थर्मोमीटर बाय करता हूँ, पंद्रह डॉलर के आसपास का था। तो ठीक है, अभी मैंने इसको बाय कर लिया है। तो इसको कहाँ कहाँ गया भाई, कहाँ फेंका तुमने थर्मोमीटर मेरा? ठीक है, वो रहा, पंद्रह डॉलर का मंगाया था और भाई ये अलग ही फेंक रहे हैं इसे। तो ठीक है, अभी ना मैं इसको भी उठा लेता हूँ और इसको भी लगाना है नीचे की तरफ। मैंने उसे लगा दिया इसे, बट इसे एक्टिवेट करना है अभी टर्मा मतलब यार इसको भी, हीटर को भी ऑन करना है। टर ठीक है, थर्मोमीटर तो अपने में ही ऑन पड़ा है, बट हीटर को भाई अभी ऑन करना पड़ेगा, जो कि मेरे को पता नहीं है इसको कितने लेवल पे रखूं। तो ठीक है, अभी के लिए मैं इसको, मेरे को दिया था दो मिनट को, मेरे को सोलह दिया था ना, तो सोलह के आसपास ही रखता हूँ, या फिर इसको भाई समझ नहीं आ रहा इसको। ठीक है, फ़िश के हिसाब से रख लेंगे अभी जब हम मछली बाय करेंगे तब। तो ठीक है, अभी ना हमको दो गोल्ड फ़िश बाय करनी है, जो कि मैं निकाल लेता हूँ जल्दी से। तो ये रही दो गोल्ड फ़िश। तो यहाँ पे ये कौन कौन सी फ़िश है, ये रही गोल्ड फ़िश। तो ठीक है, अभी इसको मेरे को दो बाय करनी है, दो मैंने बाय कर ली है और इनको डालना है अपने इस एक्वेरियम में। तो ठीक है गाइस, यहाँ पे हम चल के इन्हें जल्दी से डाल देते हैं। ये दोनों गोल्ड फ़िश है, तुम्हें पता ही है। बाकी हमारे एक्वेरियम में भाई यहाँ पे दो मतलब एक फिल्टर है, हीटर लग चुका है और हाँ थर्मोमीटर भी है, जिससे कि ऑक्सीजन आराम से ले पाएंगे इस पानी में। तो चलो अभी ये दो मछलियाँ तो मैंने डाल दी हैं, बाकी ठीक है अभी इन्हें खाना वाना खिलाना पड़ेगा, क्योंकि ये ब्रीडिंग भी कर सकती हैं इस गेम में, तुम्हें मैं बता दूं। और ब्रीडिंग करने के बाद भाई इनके क्या कहते हैं, एक और तुम्हें पता है एक और फिश आ जाएगी और ऐसे धीरे धीरे करके ना काफ़ी सारी फ़िश हो जाएंगी। तो चलो ठीक है, अभी ना मैंने थर्मामीटर सेट नहीं करा था, पाँच पे था ये, तो अभी इसको ना मेरे को थोड़ा बहुत सेट कर लेना चाहिए, क्योंकि देखो यार इनका ना भाई मेरे को देखना पड़ेगा। ये तो ऑन है नहीं, तो ठीक है, टेम्परेचर ये चौदह बता रहा है अभी, यहाँ पे मैं इनको देख लूँ भाई हाल, इनका क्या हाल चल रहा है दो मीटर को। आ, ये देखो यहाँ पे इनका ना भाई पूरी इन्फॉर्मेशन निकल चुकी है। ये कितना कुछ है, ये भूखी थोड़ी सी है अभी, मतलब ये भाई खाना नहीं खाया इन्होंने। टेम्परेचर वैसे इनके हिसाब से बहुत ज़्यादा कम है। प्लांट्स नहीं है हमारे इसमें। डेकोरेशन तो भाई चार प्लांट मतलब यार वो रख रखे हैं हमने रॉक्स, जिसके करके मेरे को नहीं लगता इतना अच्छा था कुछ होगा। फ़िश अमाउंट अभी ज़्यादा नहीं है, बट ठीक है अभी ज़्यादा अच्छी तरह पलेंगी तो फ़िश अमाउंट भी हो जाएगा। तो अभी इनके लिए मेरे को टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा, प्लांट्स कुछ लगाने पड़ेंगे और थोड़ा बहुत और काम है वो करना ही पड़ेगा। पर उससे पहले ना मैंने खाना खिलाता हूँ जल्दी से। तो ठीक है यहाँ पे मैंने दो भाई यहाँ फूड वाले पाए करे हैं, तो इन्हें मैं चल के जल्दी से डालता हूँ। ठीक है ठीक है, ऊपर की तरफ ये आके ना अपने आप ही खा लेंगी। तो ठीक है मेरे को खाना देने का पता चल चुका है यार, मैं इतनी देर से देख रहा था कि इसको खाना कैसे देते हैं। तो ठीक है अभी हिसाब से वो भाई देख रहे हो कितनी तेज़ी से वो आई, मतलब काफ़ी ज़्यादा छोटी फिश है, पर ठीक है अभी भाई थोड़ा बहुत खाना खा लेंगी। तो चलो ठीक है अभी के लिए यहाँ खाने का भी इनका हो चुका है। थोड़ा और खाना दे दूँ क्या इन्हें? आ, नहीं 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 यार अभी मेरे को ना प्लांट्स भी लगाने हैं। इन्हें खाना वाना देने के बाद हम अपने इसमें प्लांट्स लगाते हैं, थोड़ा बहुत डेकोरेट करते हैं जिनसे कि इन्हें काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगे। ऊपर की तरफ मुझे एक लाइट भी लगानी है जो कि भाई अच्छी तरह ना इन्हें मतलब यार देखे इतना डेकोरेशन कर रहे हैं तो हमारे घर में रखा हुआ ये दिखना भी तो चाहिए, तुम्हें पता ही है। बाकी ठीक है अभी मेरे को पर पैरामीटर ठीक है भाई इन सबको ठीक करना पड़ेगा अभी, उस हिसाब से मेरे को टेम्परेचर करना पड़ेगा। मेरा टेम्परेचर उतना है नहीं इस एक्वेरियम का जितना दिखाया गया है। बाकी ठीक है यहाँ पे मेरे को रॉक्स लेने हैं ये वाले, तो ठीक है इसको ना मैं थोड़ा बहुत डेकोरेट करता हूँ, प्लांट्स और रॉक्स लगा देता हूँ उसमें। ठीक है गाइस यहाँ पे मैंने प्लांट्स भी लगा दिए हैं, रॉक्स भी लगा दिए हैं और यहाँ देखो इनका टेम्परेचर भी ठीक कर दिया है मैंने। बाकी यहाँ पे एक गलती से मेरे से प्लांट सेल हो गया है, तो चलो कोई नहीं। अभी के लिए मुझे क्या करना है, यहाँ पे इनका बैकग्राउंड लगाना है, इससे ना हमारा जो एक्वेरियम है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। तो ठीक है मैंने बैकग्राउंड ऑर्डर कर लिया है और बैकग्राउंड को मेरे को यहाँ बैक मतलब यार पीछे की तरफ ही लगाऊंगा भाई, बैकग्राउंड है सामने की तरफ से दिखेगा यहाँ पे। और ठीक है यहाँ पे मेरे पास अभी फिश घूम रही है आराम से अपना मस्ती से, खाना पीना इन्हें खिलाना है वो हम खिलाएंगे बाद में। अभी ना मेरे को एक, एक और लगाने को बोला है यहाँ पे, तो ठीक है अभी ना मैं ग्रीन कलर का लगाता हूँ और अगर लाइट्स पड़ेगी तो ग्रीन कलर का पूरा ना अच्छा खासा लगेगा यहाँ पे। तो ठीक है अभी ना मैं यहाँ पे लगाता हूँ ग्रीन, तो यहाँ का ठीक है ग्रीन भी लग चुका है। अभी के लिए यहाँ सब कुछ सही चल रहा है, बस इसको अब हमें अंदर से भी देखना है। तो अभी ना मेरे को यार क्या करना है, यहाँ पे एक रिमूवर लेना है जो कि हमारा बैकग्राउंड रिमूव कर सके। मतलब यार ये बता ही रहे हैं अभी ट्यूटोरियल के टाइप कि भाई एक चीज़ तुम्हें रिमूव करनी पड़ेगी। जो हमने ग्रीन वाला लगाया था वो मैंने रिमूव कर दिया है, सामने वाला तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो चलो ठीक है अभी के लिए मेरे को कुछ यहाँ पे लाइट्स बाय करनी है, लैंप है ये जो कि मेरे को ऊपर ना कलर लगाना है। तो चलो अभी मैं देख लेता हूँ ये कैसा लगने वाला है लैंप, मतलब लाइट लगने के बाद हमारा एक्वेरियम कैसा हो जाएगा। तो यहाँ मेरे को पीछे लगाना है भाई, आगे कहाँ लग रहा है यार, इसको मेरे को पीछे लगाना है। तो ठीक है यहाँ पे लग चुका है और यहाँ पे मेरे को इसको ऑन करना पड़ेगा। दो मिनट इसको ना मैं ऑन करता हूँ जल्दी से।
ठीक है, यहाँ पे पिंक वाइट बहुत सारे कलर्स हैं। ग्रीन ले लिया है हमने और इसे मैंने ऑन कर दिया है और इसे ग्रीन कलर का कर दिया है, जो कि अब देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तुम सब मेरे को कमेंट में बताना तुम्हें अगर ये अच्छा लगा हो तो। तो ठीक है गाइस, यहाँ पे ना बहुत ही अच्छा काम हो चुका है हमारा। बस इसे अब अंदर से एक बार देख लेते हैं हम। तो चलो एक बार ना मैं इन फ़िश को सामने, मतलब यार एक चीज़ रिमूव करनी है, मैं ये तो भूल ही गया दो मिनट। इसे ना मैं पहले कबाड़ में फेंकता हूँ। ठीक है, वो जा चुका है अपने कबाड़ में और अब हम इसे अंदर से एक बारी देख लेते हैं भाई मछलियाँ कैसे घूम रही हैं और काफ़ी आसपास से ना काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगने वाली हैं। तो ठीक है, बाकी यार गलती से ना मेरे से बैकग्राउंड इसका सेल हो चुका है, तो चलो कोई नहीं, अभी के लिए इतना ठीक है। और यहाँ पे देखो मैं अंदर भी आ सकता हूँ इस पानी के। तो ठीक है गाइस, यहाँ से ना मछलियाँ देख लेते हैं, जो कि तुम देख ही लो। ये मैं बोल रहा था ना कि ब्रीडिंग होने के, हमने डाली थी दो फिश और यहाँ पे देखो कितनी सारी फिश हो चुकी हैं, मतलब चार पांच फिश घूम रही हैं यहाँ पे, जो कि तुम सब देख ही सकते हो। और भाई कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है। बट ये गोल्ड फिश ना ज़्यादा मेरे हिसाब से बड़ी होती नहीं है, मेरे को जहाँ तक लगता है। बट ठीक है अभी के लिए। और यहाँ टेम्परेचर थोड़ा लो है इसका, तो ठीक है इसको हम सेट कर लेंगे। और मेरे हिसाब से हमारे डैडी आ चुके हैं यहाँ पे, तो चलो अभी डैडी से बातचीत करते हैं और इनका नाम एक्वेरियम इन्हें देते हैं। ठीक है, लेवल टू पे हम पहुंच चुके हैं, अब इनके पीछे पीछे चलना है हमें। तो चलो पहले ना मैं घर से बाहर होता हूँ। तो ठीक है, यहाँ से मेरे को जाना है इनके साथ पीछे पीछे, वो जाने में लगे हुए हैं यहाँ पे। तो ठीक है, अभी ना मेरे को नीचे एक और काम के लिए लेके आए हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा गंदा काम है यार। ये क्या भाई, एक्वेरियम को कितना ही ज़्यादा इन्होंने गंदा कर रखा है। तो ठीक है, हमें इस एक्वेरियम को साफ करना है। और हाँ, इसमें ना भाई मछलियाँ मर चुकी हैं, तो इनको भी निकाल के हमें फेंकना पड़ेगा। बाकी तो मैं पास से दिखा देता हूँ, ये देखो भाई ऊपर ना ये ट्यूब के। अब सोच लो अगर ये जिंदा होती तो इस पानी के अंदर, भाई इस पानी के अंदर तो सही में बहुत ही गंदा पानी है, बेचारी मछलियाँ भी कैसे जिएंगी। तो ठीक है, अभी ना इन मछलियों को मेरे को निकालना है इस एक्वेरियम से, गंदे से एक्वेरियम से। और इस एक्वेरियम को भी साफ़ करना था। फिल्टर हीटर भी इतना ज़्यादा गंदा पड़ा है ना इस एक्वेरियम का, उसे भी मेरे को क्लीन करना पड़ेगा। तो चलो ठीक है, अभी ना मैंने एक नेट बाय करा है जिससे कि ना हम ये फ़िश निकाल सकते हैं। तो ठीक है, अभी ना मैं इन नट्स को निकाल निकाल के देखो यहाँ पे ना मेरे को इस ट्रैश में फेंकना पड़ेगा। तो ठीक है, जितनी फ़िश है ना मैं जल्दी से इन्हें फेंकता हूँ। ठीक है गाइस, यहाँ पे मैंने फ़िश ना सारी की सारी निकाल के फेंक दी है। और अभी हमें बाय करना है इसे क्लीन करने के लिए एक सामान जिसका नाम है स्पॉन्ग। तो ठीक है, अभी मैंने इसे ले लिया है। इसको ना मेरे को अंदर से अच्छी तरह क्लीन करना पड़ेगा, तो मैंने जल्दी जल्दी भाई इसे क्लीन करता हूँ। वहाँ देखो हमारी डैड की मतलब यार डॉटर है और हमारी एक तरह से सिस्टर हुई वो। तो ठीक है, अभी ना मैं इसको क्लीन कर लेता हूँ पहले भाई, बाकी की बात बाद में करूँगा। यहाँ हीटर और भाई देख रहे हो फिल्टर कितना ही ज़्यादा गंदा पड़ा है।
भाई सही में इस एक्वेरियम का क्या हाल कर दिया था, वो तो हम ना होते तो हमारे डैड वाला मतलब यार हमारे घर का ही था वैसे एक्वेरियम, ये भाई साफ भी कैसे होता। तो चलो इसे मैंने क्लीन कर दिया अच्छी तरह। और अभी के लिए ना मेरे को इनके जो फिल्टर हीटर्स हैं इनको निकालना है, तो मैं तीनों को निकाल लेता हूँ। और हाँ, इनके किचन में चल के ना इनके वॉश बेसिन में साफ़ कर लेते हैं। तो ये रहा, यहाँ पे मेरे को इन्हें क्लीन करना है अच्छी तरह। तो ठीक है, इसे घुमाओ वहाँ के क्लीन करना है, तो मैं ना तीनों को ना ऐसे ही क्लीन कर लेता हूँ जल्दी से। गाइस यहाँ पे मैंने फिल्टर और क्लीनर सारे के सारे साफ कर लिए हैं तीनों। और यहाँ पे बस हमें अपने शॉप पे मतलब शॉप पे नहीं एक्वेरियम में लगाना है। तो चलो यहाँ पे मैं जल्दी से लगा देता हूँ। ये नेट मेरे हाथ में ही है, ठीक है ठीक है। यहाँ पे ये हीटर है ऐसे, इसको ना मैं इस कोने में लगाता हूँ। यहाँ पे डन, फिल्टर लगाना है अभी हमें। और भाई यहाँ से ऐसे हीटर दिख नहीं रहा, थर्मोमीटर ऐसा ऐसे वाला। तो ठीक है, अभी ना मेरे को क्या बाय करना, buy and pick up a hose. ठीक है, यहाँ पे मेरे को अभी एक रस्सी बाय करनी, मतलब रस्सी नहीं पाइप बाय करनी है, जिससे कि ये जो गंदा पानी है इसमें से निकाल देते हैं हम एक्वेरियम में से। तो ठीक है, अभी ना मेरे को यहाँ पे मेरे को एक बकेट भी बाय करनी पड़ेगी, तो मैं बकेट एक बाय कर लेता हूँ। यहाँ पे कहाँ पे है, यहाँ पे मैंने बकेट बाय कर लिया है। और यहाँ पर यार बकेट मैंने बाय करना ही भूल गया, दो मिनट दो मिनट, मैं ना जल्दबाजी में ना बकेट ही लेना भूल गया। तो ठीक है, एक बकेट आ चुकी है हमारे पास। और अभी के लिए मुझे इसका पानी निकालना है। तो ठीक है, अभी देखो यार पानी आना शुरू हो चुका है। ये पानी को ना मेरे को फेंकना है उस एक्यू मतलब एक्वेरियम में नहीं, सिंक में। तो ठीक है, मेरे पास जितना भी भाई इसका पानी है एक्वेरियम का वो सारा मैं जल्दी से निकाल देता हूँ। तो ठीक है गाइस, यहाँ पे मैंने पानी निकाल दिया है, बस इस पाइप को निकालना है अब मुझे। और हाँ, अब इसमें भाई हमें डालना है सॉइल, जो कि हम नीचे डालते हैं। दो मिनट पहले ना सॉइल डालने से पहले मेरे को इसका गंदा जो सॉइल है उसको निकालना पड़ेगा। तो दो मिनट अभी ना मैं इसको शॉवल में बाय कर लेता हूँ। ठीक है, मैंने सॉइल बाय कर ली है। यहाँ पे ये भाई इनमें से अभी मैं एक ही चीज़ बाय कर सकता हूँ। ठीक है, तो अभी मेरे को सावल बाय करनी है, तो मैं सावल बाय कर चुका हूँ। और यहाँ से मेरे को बस इसको निकालना है, जो कि देख रहे हो कितना ज़्यादा काला पड़ चुका है भाई, बहुत ही ज़्यादा गंदा पड़ा था। तभी वो जो फिश थी वो मर गई थी। तो ठीक है, अभी के लिए मेरे को इसको पूरा क्लीन करना है। तो ठीक है, ये क्लीन हो चुका है अच्छी तरह। और अब मुझे क्या करना है, इसमें भाई पेड़ पेड़ पूड़ नहीं, इसमें सॉइल लगाना है। तो ठीक है, अभी ना मैं सॉइल बाय करता हूँ। ये रहा सॉइल, इसके अंदर सॉइल डालना है मुझे, तो मैं जल्दी से इसमें सॉइल डाल देता हूँ। और हाँ, सॉइल डालने के बाद इसमें पानी भी डालना है, फिर हम इसे डेकोरेट करेंगे और फिर हमारा काम शुरू होगा। तो चलो ठीक है, अभी के लिए यहाँ पे हमारा काम बन चुका है। डन डन, यहाँ पे ये भी डल चुका है। आ, ये एक बारी लास्ट बारी भाई ये डल क्यों नहीं रहा, दो मिनट थोड़ा सा आगे करना पड़ेगा। ठीक है, आ, मैं पीछे कर देता हूँ ना, तो इसे गिरने का डर होता है कहीं बाहर ना गिर जाए। तो ठीक है, अभी के लिए पूरी तरह से फुल हो चुका है, एक्स्ट्रा मैं बिल्कुल भी नहीं डाल सकता। तो चलो अभी मेरे को बस फिश बाय करनी है, उसमें नहीं फिश भाई खाली पानी में थोड़ा डालूंगा। तो यहाँ मेरे को एक बकेट बाय करनी पड़ेगी शायद से, और बकेट लेने के बाद सिंक की जगह भाई वहाँ से नवा पानी भरना पड़ेगा और उसमें डालना पड़ेगा एक्वेरियम में। तो ठीक है, अभी के लिए मैं एक बकेट बाय कर लेता हूँ जल्दी से। और बकेट बाय करने के बकेट बाय क्यों कर ली यार मैंने बकेट बाय, भाई मेरे पास एक बकेट तो पड़ी थी और मैंने गलती से दूसरी बकेट भी बाय कर ली। मैं मैंने देखा नहीं यार, ट्यूटोरियल में देखने में लगा हुआ था मैं। तो ठीक है, अभी ना मेरे को इस सिंक से पानी भर भर के भाई इसमें एक्वेरियम में डालना पड़ेगा और दूसरी बकेट किस काम आएगी, हम दोनों बकेट को लेके चलेंगे और हाँ दोनों बकेट से पानी भरेंगे और सीधा हम उस एक्वेरियम में डाल देंगे। तो मैं जल्दी से इस काम को भी जल्दी ख़त्म कर लेता हूँ। तो ठीक है गाइस, ये लास्ट बकेट है हमारी पानी की। तो अभी मैंने इसे भी फुल कर दिया है, हमारा एक्वेरियम पूरी तरह से भर चुका है। अब मुझे बस इन दोनों को फेंकना है बाल्टियों को, ठीक है, ऊपर नीचे बाल्टियाँ आ चुकी हैं। तो ठीक है, अभी के लिए मेरे को बस इनका भाई डेकोरेशन का सामान खरीदना है, बट उससे पहले मेरे को इसको सॉल्टेड बनाना पड़ेगा, मतलब इसमें भाई नमक डालना पड़ेगा जिससे कि ये सॉल्ट हो जाएगा। मतलब यार पानी सी सॉल्ट वाला तुमने सुना है ना, मछलियाँ का मतलब यार खारे पानी में पलती हैं, तो वही करना है। और अब हमें एक लंबी सी लिस्ट दिया है जिस हिसाब से हमें इस एक्वेरियम में काम करना है। तो ठीक है, अभी के लिए मुझे बाय करने पड़ेंगे लैंप। तो मैं जल्दी से दो लैंप बाय करता हूँ। यहाँ पे ये रहे लैंप, दो लैंप लेने हैं मेरे को। तो अभी ना मैं दो लैंप बाय कर लेता हूँ और इसमें लगाने हैं। तो चलो अभी मैंने दो लैंप बाय करे हैं, एक हो गया इस साइड, हाँ ठीक है इस साइड में लगा देता हूँ, एक कोने कोने पे दो लगा दूंगा जिससे कि देखने में सही लगेगा ये। तो ठीक है, अभी इस कोने में हो चुका है ये, आ, ये हो जाएगा थोड़ा इस कोने में, ठीक है। बीच में थोड़ा ना कलर लगेगा नहीं, मतलब लाइट नहीं आएगी मेरे हिसाब से। तो चलो अभी ना मैं इसको ऑन कर, ब्लू में करूं, रेड में करूं, रेड में करते हैं यार इस बारी। आ, अभी मैं इसे फुल नहीं है, इसे ऑन करने के बाद ऐसे फुल कर सकता हूं। ठीक है, अभी ये फुल हो चुका है यहाँ पे भी, और यहाँ पे भी मुझे इसे फुल करना पड़ेगा। ठीक है, रेड कर चुका हूँ, इसे फुल कर दिया है, डन। यहाँ पे देखो लाइट आ चुकी है इसमें, बट अभी मुझे और भी सामान बाय करना है। ठीक है, अपना टर्न ऑन हीटर फिल्टर ये भी करेंगे साथ में, बट अभी के लिए मेरे को फ़िश डालनी थी तो मैं फ़िश भी डालूंगा। दो मिनट, मेरे को ना अभी यहाँ चाहिए बैकग्राउंड, तो मैं एक बैकग्राउंड बाय करता हूँ, पीछे ना इसके बैकग्राउंड लगाता हूँ जो कि कलर आप पता लग रहा है। देखो यार इस लाइट्स का अब पता लग रहा है, पहले पता नहीं लग रहा था। तो ठीक है, अब हम देखते हैं अपना नेक्स्ट काम क्या है। तो अभी मेरे को यहाँ पे क्या करना है, पुट सम, भाई मेरे को ना यहाँ पे मतलब यार सी प्लांट्स लेने पड़ेंगे। तो मैं जल्दी से यहाँ पे सी प्लांट्स बाय कर लेता हूँ कुछ। यहाँ पे तो चार ये हो चुके हैं, और कौन से लेने चाहिए। तो ठीक है, काफ़ी सारे प्लांट्स हैं इसमें, बाकी तुम सब भी मेरे को कमेंट कर सकते हो। कोई मछली वछली पालनी है, एक्वेरियम बनवाना है तो हम ले लेंगे। तो मैं ठीक है इसको ना जल्दी से मैंने यहाँ पे दो मिनट इन सबको कलेक्ट करता हूँ और धीरे धीरे चल के ना इसमें लगाता हूँ। अभी कोई प्लांट मैंने और प्लांट्स बाय नहीं, नहीं यही प्लांट्स बाय करे थे तभी वो आए नहीं। ठीक है, अभी ना मैं इनको लगाता हूँ। प्लांट्स देखने में देखो एक्वेरियम में कितने ज़्यादा अच्छा लगते हैं। तो चलो अभी ये काम तो पूरा फिनिश हो चुका है मेरा, बट अभी के लिए ना मेरे को यहाँ पे इसको पहले फेंकता हूँ दो मिनट। यार यहाँ पे ना पता नहीं लगता कभी कभार कोई सामान आता है। तो ठीक है, अभी ना मेरे को और भी सामान लेना है, तो मैं यहाँ पे सी प्लांट्स और देख लेता हूँ जो कि मेरे को बाय करने हैं। तो ठीक है, अभी मेरे को चार ये बाय कर लेता हूँ और यहाँ पे मेरे हिसाब से ना सी प्लांट्स का काम ख़त्म हो जाना चाहिए। तो ठीक है, अभी ना मैं इसको यहाँ पे लगाता हूँ, यहाँ पे ये लगाते हैं हम दो मिनट।
परफेक्ट आ जा भाई, यहाँ पे ये परफेक्ट हो चुका है, ये भी परफेक्ट ये भी परफेक्ट हो जाना चाहिए, ठीक है डन। यहाँ पे ये भी परफेक्ट हो चुका है। अभी मेरे को बस बाय करने हैं यहाँ पे, दो मिनट रुको, मेरे को अभी क्या बाय करना था, पुट सी हॉर्स, यहाँ पे ठीक है मछलियाँ लेनी है यहाँ पे कुछ अक्वेरियम की, और यहाँ पे और भी चीज़ें हैं जो कि मुझे बाय करनी है। तो चलो अभी मेरे को यहाँ से कोरल बाय करना है एक, तो ठीक है अभी यहाँ पे ये रहा कोरल जो कि मेरे को बाय करना है। तो मेरे को यहाँ पे चार, ये पाँच है, चार लेता हूँ यहाँ पे, आ, ये छः लेने हैं मेरे हिसाब से, बट मैं अभी ना दो चार, ठीक है ठीक है दोनों चार चार ठीक है। और क्या लूँ इसमें से कोई प्लांट, भाई ये फूल भी कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, और डिफरेंट कलर का अच्छा लग रहा है। मैंने दस ले चुका हूँ, शायद से नौ लेने थे, हाँ नौ लेने थे पर मैंने दस लिए हैं। चलो ठीक है अभी हमारा ये काम बन जाएगा। यहाँ पे बस इन्हें भी लगाना है फूलों को, ठीक है यहाँ पे इनको लगाते हैं कि ज़रा फेंक फेंक के मारना है। यार ये सीधे खड़े होके नहीं लगते, एक तो बात ये है, ये मतलब यार गिर के ही लगते हैं, बहुत ही ज़्यादा गंदे। तो चलो बट ना एक बात बताऊँ, उनका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा कलरफुल है, इस करके ना ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तुम सब मेरे को कमेंट में बता सकते हो ये एक्वेरियम थोड़ा बहुत देखने में अच्छा लगा या नहीं लगा, बाकी इस गेम में तुम सबको मज़ा आ रहा है या नहीं। अब देखो यार अभी तो मेरे को एक्वेरियम दो तैयार करने हैं, तीन एक्वेरियम तैयार करने हैं, एक इसका नेक्स्ट तैयार करना है, उसके बाद हम अपनी नई शॉप खोलेंगे एक्वेरियम की, जिसमें कि कस्टमर्स आएंगे, हमें भाई उनका वो बना के रखना है। और जैसे हम internet cafe इन सब में खेलते हैं वैसे ही होगा वो एक्वेरियम भी। तो ठीक है अभी के लिए यहाँ पे मेरे को और क्या ख़रीदना है भाई, यहाँ पे मेरे को रुको दो मिनट, पुट सी हॉर्स और भी सामान लेना है, मतलब फ़िश भी लेनी है यहाँ पे। बट इससे पहले ना मैं अपने हीटर को ऑन कर देता हूँ इनके लिए। ठीक है हीटर को भी मैं सोलह पे रख देता हूँ, सेल नहीं करना भाई इसे। तो दो मिनट, फ़िल्टर कहाँ गया मेरा, यहाँ पे फ़िल्टर मैंने कहाँ लगाया था भाई, ये रहा, ये रहा फ़िल्टर। अब फ़िल्टर ये रहा, थर्मोमीटर मेरे हिसाब से ऑन ही होगा, तो थर्मोमीटर भी लगाई है इसमें जो कि ऑन होगा। बट मेरे को एक बार ना चेक कर लेना चाहिए। ये यहाँ पे तो पत्ता है, आ, यहाँ पे कोने पे ये रहा भाई, अलग ही दिख ही नहीं रहा यार अंधेरे में ना ये। ठीक है टेम्परेचर 16 ये बता रहा है, डन। यहाँ पे हमारा हीटर ख़राब तो बिल्कुल भी नहीं है, बट अभी के लिए मेरे को यहाँ पे ना भाई फ़िश रखनी है जो कि अच्छा खासा है। तो ठीक है अभी ना मेरे को यहाँ पे फ़िश देखनी है, कौन सी लेनी है मेरे को फ़िश। यहाँ पे एक लेनी है ब्लू टैंक, तीन लेनी है, सी हॉर्स पाँच लेनी है। तो चलो अभी ना मैं फ़िश देख लेता हूँ। तो यहाँ पे ये रही फ़िश जो कि है ब्लू टैंक, कौन सी है भाई, ये सी हॉर्स है जो कि मेरे को पाँच लेनी है। ब्लू टैंक है, कौन सी है ब्लू टैंक, ठीक है यहाँ पे ये रही एक ब्लू टैंक है, ठीक है इसको मेरे को तीन लेना है। तो ठीक है मैंने तीन चार तीन पाँच आठ मछलियाँ ले चुका हूँ मैं यहाँ पे। तो मेरे को बताना यार तुम्हें कमेंट में कैसा लग रहा है भाई, ये फ़िश कैसी लग रही है, जो कि भाई ये ऐसी दिखने में है। ठीक है मैं मछलियाँ डाल दे रहा हूँ यहाँ पे, अभी डाल चुका हूँ, दो तीन रह चुके हैं यहाँ पे।
यहाँ पे दो मछलियाँ और डालता हूँ। ठीक है, यहाँ पे डन, यहाँ का काम खत्म हो चुका है, बस थोड़ा बहुत काम बाकी है जो कि हमें निपटाना है यहाँ पे। तो ठीक है गाइस, यहाँ पे इनका खाना ढूंढ रहा था मैं, जो कि मिल चुका है। बस इन्हें खाना वाना खिलाना है क्योंकि भूखे हैं बेचारे, और अभी इनका हीटर ठीक करना है। दो मिनट में मछलियों का ना एक देख लूँगा कि ये अभी खुश है इस एक्वेरियम में नहीं। अगर खुश नहीं होंगी तो इनके मरने के चांसेस काफ़ी हैं। तो ठीक है, अभी डैडी तो हमारे देखने में लगे हुए हैं। तो ये रहा, ठीक है ठीक है, मैं दो मिनट मछलियों का देख लेता हूँ। यहाँ पे सब कुछ पूरा है, डेकोरेशन प्लांट्स, बस ये जो टेम्परेचर है ना भाई, ये अच्छी तरह पूरा नहीं है। ये शायद से थर्मोमीटर था। आ, ये रहा हीटर जो कि मेरे को और बढ़ा देना चाहिए थोड़ा सा। यहाँ पे अठारह कर दिया है। मछलियाँ आप देख लेता हूँ फ़िश को। आ, अभी भी खुश नहीं है, थोड़ा सा बड़ा है ये, बट अभी भी थोड़ा और चाहिए इन्हें। तो ठीक है, अभी ना मैं इसको हीटर को अच्छी तरह सेट करना पड़ेगा, जो मेरे को लग नहीं रहा यार इतना अच्छा खासा हीटर बना है अभी इसमें। तो जो कि ना मेरे मेरे हिसाब से यार देखो अभी ना हीटिंग कम है, इस करके मछलियाँ मर भी सकती हैं। तो मेरे को हीटर को ना भाई एडजस्ट करना पड़ेगा किसी तरह, उसको लेवल पे लाना पड़ेगा। तो ठीक है, अभी के लिए ना मैं हीटर को दोबारा बढ़ाता हूँ। वो देखो टेम्परेचर इतना है ही नहीं भाई अभी। तो ठीक है, मैं इन टेम्परेचर को ना और काफ़ी ज़्यादा कर देता हूँ, जिससे कि मछलियाँ जल्दी भाई अच्छी तरह खुश हो जाएँ। थोड़ा थोड़ा बढ़ने में लगा हुआ है यार ये। तो ठीक है गाइज, यहाँ पे मैंने इसका टेम्परेचर सही कर दिया है पूरी तरह से। और यहाँ पे ये हो सी हॉर्स वाली मछली अभी ठीक है, ठीक है, इसका काम भाई ठीक है। Congratulation, you have complete this aquarium. तो डन, हमारा काम बन चुका है और ये एक्वेरियम पूरी तरह से तैयार हो चुका है। अब हमें क्या करना है, इस लड़की के साथ जाना है इसका एक्वेरियम रेडी कराने। तो ठीक है गाइज, इसका मैं एक्वेरियम रेडी करता हूँ। इस एक्वेरियम के बाद हमारी खुद की एक शॉप होगी, वो भी अब नेक्स्ट एपिसोड में आपको दिखाऊंगा मैं। बाकी ये वाला एपिसोड यहीं पे ख़त्म करते हैं। आई होप आप सबको ये वाला एपिसोड काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को Subscribe कर देना। और हाँ, कोई अच्छा सा कमेंट करना जो कि तुम्हें लगता है इस वीडियो के रिगार्डिंग, गेम सजेशन कुछ भी है वो बता देना मुझे। तो मिलते हैं अगले वाले एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।